नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है वीडियो लेक्चर सीरीज़ में। जैसा कि आप सभी को पता है, बीएससी पार्ट थर्ड के लिए यूनिट थर्ड हमने शुरू की है, जिसमें आज हम हमारा लेक्चर नंबर नाइन लेकर आए हैं। पिछले लेक्चर्स में अगर आपको याद हो तो हमने इंटर कन्वर्जन शुरू किए थे, मोनोसैकेराइड्स में इंटर कन्वर्जन शुरू किए थे, जिसमें हम एक को दूसरे में चेंज कर रहे थे, जैसे एल्डोज को कीटोज में, कीटोज को एल्डोज में, लोअर एल्डोज को हायर एल्डोज में और हायर एल्डोज को लोअर एल्डोज में, कुछ इस तरह से हमने कन्वर्जेंस देखे थे। आइए कुछ और इम्पोर्टेंट कन्वर्जेंस हैं उनको लेकर चलते हैं। और ये जो कन्वर्जन है ये इम्पोर्टेंट है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है, उसके लिए हमें कुछ चीज़ों को पढ़ना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले देखते हैं आइए हम कैसे इंटर कन्वर्जन करेंगे। चलिए कुछ इंटर कन्वर्जेंस करते हैं। अब तक हमने जो पढ़े थे उसमें हमने क्या किया था कि निम्नतर एल्डोज एल्डोज लिए थे उनसे उच्चतर एल्डोज बनाया था, और हमने क्या किया, उच्चतर एल्डोज लिए थे उनसे निम्नतर एल्डोज बनाए, डिग्रेडेशन किया था और हमने चेन अप मैकेनिज्म किया था, है ना। अब अगर हमको एल्डोज एल्डोज दे रखा है, कैसा, लोअर एल्डोज यानी निम्नतर एल्डोज दे रखा है, और उससे हमसे कहा जाए कि कीटोज बनाओ, वो भी कैसा, उच्चतर कीटोज, तो वो कैसे बनाएंगे? ये तो हम देख चुके हैं कि एल्डोज से उच्चतर एल्डोज कैसे बनाएंगे। अब हम देखते हैं कि अगर हमको निम्नतर एल्डोज दे गया, दिया गया है तो उससे हम कीटोज कैसे बनाएंगे, उच्चतर कीटोज। तो जो अगला इंटर कन्वर्जन है वो क्या है, एल्डोज से उच्चतर कीटोज का, उच्चतर कीटोज में परिवर्तन। फॉर एग्जाम्पल ये कैसे दिया जाएगा, कोई एल्डोज दे दिया, मान लो डी अरेबिनोज दे दिया, डी अरेबिनोज का किसमें, फ्रक्टोज में परिवर्तन। डी अरेबिनोज दिया है हमें, उससे क्या बनाना है, फ्रक्टोज बनाना है। डी अरेबिनोज से डी फ्रक्टोज बनाना है, कैसे करेंगे हम ये परिवर्तन? तो ये जो विधि है, ये जो परिवर्तन है, ये एक साइंट, एक वोलोफॉर्म थे, साइंटिस्ट थे वोलोफॉर्म, उनकी विधि पर आधारित है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि यह परिवर्तन, यह परिवर्तन किसकी, वोलोफॉर्म, किसकी विधि पर आधारित है, वोलोफॉर्म की विधि पर आधारित है। ये जो इंटरकन्वर्जन है ये वोलोफॉर्म की विधि पर आधारित है। कैसे करेंगे, मान लो हमें हमारा क्या दिया गया है, अरेबिनोज दिया गया है। अरेबिनोज में कितने कार्बन होते हैं, पांच कार्बन होते हैं।
ऐसे लिख दें हम अरेबिनोज को, सी एच ओ एच का होल थ्राइस और नीचे है C H two O H. कितने कार्बन है? पाँच कार्बन। क्या दिया है हमें? ये हमें दिया हुआ डी अरेबिनोज। अब हम क्या करेंगे, डी अरेबिनोज का क्या करेंगे हम? ऑक्सीकरण कराएंगे। नॉर्मली जो हमने इंटरकन्वर्जेंस में किया है, शुरुआत में हम क्या कराते हैं? ऑक्सीकरण कराते हैं। मान लो किससे करा दिया? ब्रोमीन वाटर से करा दिया, ऑक्सीकरण कराया ब्रोमीन वाटर से, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो ये क्या करेगा? सी एच ओ ग्रुप को ऑक्सीडाइज कर देगा। किसमें? <coughs> सॉरी, <coughs> तो ये सी एच ओ ग्रुप को सी ओ ओ एच ग्रुप पे क्या कर देगा? ऑक्सीकृत कर देगा। बाकी हम इसको ऐसे लिख देते हैं, सी एच ओ एच का होल थ्राइस और नीचे C H two O H. क्या बन गया ये? एसिड बन गया। यहाँ पर हमने क्या लिया था? एल्डोज। एल्डोज का ऑक्सीकरण हो गया और क्या बन गया? एसिड बन गया। एल्डोज का ऑक्सीकरण हुआ, क्या बन गया? एसिड बन गया। आगे हम इसकी रिएक्शन कराएंगे A C two O. A C two O क्या है? मैं पहले भी बता चुकी हूँ। ए सी टू ओ का मतलब है एसिटिक एनहाइड्राइड, इसको बोलते हैं ए सी टू ओ। ये जो ग्रुप है ये ए सी कहलाता है, ये ए सी ऑक्सीजन से जुड़े हुए हैं इसलिए ए सी टू ओ। ये क्या है? एसिटिक एनहाइड्राइड लिया है। अगर हम एसिटिक एनहाइड्राइड लेंगे तो हम जानते हैं हमारे पास क्या-क्या मौजूद है, तीन और एक चार, चार हाइड्रोक्सिल समूह मौजूद है। यहाँ पर हमारे पास क्या है? चार हाइड्रोक्सिल समूह, एल्कोहलिक समूह मौजूद हैं, वो भी चार चार। तो क्या करेंगे, ये जो हाइड्रोक्सिल है ये एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्ट कर जाता है। ये अल्कोहल है ना, अल्कोहलिक ग्रुप है, तो एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्ट कर जाएगा और क्या बनाएगा? एसीटेट बनाएगा, जिसको हम अपनी नॉर्मल भाषा में क्या कहते हैं? एस्टर। क्या बना लेगा यहाँ पर? कौन सी रिएक्शन होगी? एस्टरिफिकेशन रिएक्शन होगी, एस्टर बनेगा। और कौन रिएक्ट करेंगे? ये जो अल्कोहलिक ग्रुप है, ये मालूम है ना कैसे, जैसे मान लो हमारे पास कोई अल्कोहल है तो कैसे रिएक्ट करेगा? ये जाएगा यहाँ अटैक करेगा, ये ऊपर जाएगा, नीचे आएगा और यहाँ से ये बाहर निकल जाएगा। तो क्या बन जाएगा हमारे पास? हमारे पास बन जाएगा R O C double bond O C H three, यहाँ पर एच जुड़ा हुआ है पॉजिटिव चार्ज, यहाँ क्या है एच जुड़ा हुआ है तो ऑक्सीजन पर क्या आएगा? पॉजिटिव चार्ज। यहाँ से बाहर क्या निकला? बाहर निकला C H three C double bond O O minus, क्या बाहर निकला? C H three C double bond O O minus यहाँ से बाहर निकला। ये क्या ले लेगा? यहाँ से एच प्लस ले लेगा। तो बनेगा क्या? ये बनेगा R O C double bond O C H three, और यही तो क्या है हमारा एस्टर। ये क्या है हमारा एस्टर। तो जो हमारा अल्कोहलिक ग्रुप है वो इस तरह से यहाँ पर किसका निर्माण करेगा? एस्टर का निर्माण करेगा। यानी कि ये जो रिएक्शन होने वाली है ये कौन सी रिएक्शन होने वाली है? ये यही रिएक्शन होने वाली है जो हमने यहाँ पर लिखी है, यानी एस्टर की फॉर्मेशन होगी, एसीटेट की फॉर्मेशन होगी यहाँ पर। तो हम देखते हैं, तो मैं यहाँ से मिटा दूँ, ये देख लिया आप लोगों ने किस तरीके से होगी, तो मैं इसे मिटा देती हूँ। आगे चलते हैं।
तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, सी ओ ओ एच तो ऐसा ही रहेगा, बाकी यहाँ पर क्या बन जाएगा, सी एच, यहाँ ओ जो था, या मैं ऐसे लिख दूँ C H O C double bond O C H three का होल थ्राइस, और नीचे भी C H two O C double bond O C H three, ये बन गया। हाइड्रोक्सिल समूह किसमें परिवर्तित हो गया, एसीटेट में परिवर्तित हो गया। कितने हाइड्रोक्सिल समूह है यहाँ पर, कितने हाइड्रोक्सिल समूह है यहाँ पर, यहाँ पर हमारे पास हाइड्रोक्सिल समूह है कितने, चार। इसके साथ ही अरे तो ये बना हमारा, इसको क्या बोलेंगे हम, इसको बोलेंगे हम टेट्रा एसीटेट। कितने, चार एसीटेट बन गए, टेट्रा एसीटेट मॉलिक्यूल बन गया ये। आगे क्या होगा, यहाँ पर सी ओ ओ एच है, इसकी रिएक्शन में कराऊंगी S O C L two thionyl chloride से। एसिड दे रखा है सी ओ ओ एच ग्रुप, किससे रिएक्शन कराऊंगी मैं, थायोनिल क्लोराइड से। तो क्या होगा यहाँ पर, देखते हैं क्या होगा यहाँ पर। ये एसिडिक ग्रुप है, ठीक है। जब भी हम एसिडिक ग्रुप की रिएक्शन थायोनिल क्लोराइड से करते हैं तो क्या बनता है यहाँ पर, यहाँ पर बनता है C O C L, acid chloride group का फॉर्मेशन होता है। किसका फॉर्मेशन होता है, एसिड क्लोराइड ग्रुप का फॉर्मेशन होता है, और बाकी ऐसा कि ऐसा ही रहेगा, whole thrice C H two O C double bond O C H three, क्या बन गया, C O C L. C O O H group था, एसिडिक ग्रुप था, किससे रिएक्शन कराई हमने, S O C L two thionyl chloride से। कैसे होगा ये रिएक्शन हम देखते हैं। ये है हमारे पास R C double bond O O H है, ठीक है। क्या दे रखा है हमारे पास, हमारे पास दे रखा है ये दे रखा है। तो होगा क्या, होगा क्या यहाँ पर, ये जो ऑक्सीजन के लोन पेयर हैं, ये एसिड है, क्या है ये, एसिड है, R C O O H, R C O H acid है। एसिड क्या करेगा, H plus देगा, क्या देगा, H plus देगा। H plus देगा तो ऑक्सीजन पर क्या आएगा, माइनस। ये माइनस चार्ज कहाँ अटैक करेगा, ये माइनस चार्ज अटैक करेगा सल्फर पर। ये माइनस चार्ज कहाँ अटैक करेगा, सल्फर पर। तो क्या होगा, ये बॉन्ड ऊपर जाएगा ऑक्सीजन के पास, ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट होगा, ऊपर ऑक्सीजन के पास। फिर ये वापस नीचे आएगा, यानी पहले क्या बनाएगा, O minus बनाएगा, और O minus फिर वापस से नीचे आएगा। तो वही किया मैंने, पहले ऊपर गया वापस नीचे आया, और यहाँ से एक Cl बाहर हो जाएगा। यहाँ से कौन बाहर हो गया, यहाँ से एक Cl बाहर हो गया। तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा R C double bond O O S double bond O C L, ये बन गया, ठीक है। अब ये क्या है, ये एक अच्छा लीविंग ग्रुप है। ये क्या है बन गया हमारे पास, एक अच्छा लीविंग ग्रुप है। और यहाँ से कुछ बाहर भी निकला, C L, C L minus यहाँ से क्या हुआ, बाहर निकला। यहाँ से कौन बाहर निकला, सी एल माइनस। और ये क्या बन गया हमारे पास, एक अच्छा लीविंग ग्रुप। तो क्या होगा, जो सी एल माइनस, ये जो सी एल माइनस यहाँ से बाहर निकला, ये अटैक कर देगा।
ये जो सी एल माइनस यहाँ से बाहर निकला, ये अटैक कर देगा इस कार्बोनिल ग्रुप पर। कहाँ अटैक करेगा? इस कार्बोनिल ग्रुप पर अटैक करेगा। ये ऊपर जाएगा, वापस नीचे आएगा, ये पहले ऊपर जाएगा, ये वापस नीचे आएगा और ये ग्रुप यहाँ से बाहर हो जाएगा। तो क्या बनेगा हमारे पास फाइनली? हमारे पास बनेगा R C double bond O C L. क्या बना? R C O C L, acid chloride. तो यहाँ पर फॉर्मेशन होगी हमारे पास एसिड क्लोराइड की। तो ये जो मैकेनिज्म है ये इस तरीके से होता है, ठीक है। ये C O O H group C O C L में कैसे चेंज हुआ वो आपको यहाँ दिख रहा होगा। इस तरीके से ये ग्रुप चेंज होता है। तो इस तरह से आपने देखा ये सी ओ ओ एच ग्रुप जो है वो सी ओ सी एल ग्रुप में चेंज होता है, ठीक है। तो आगे देखते हैं आगे क्या मैकेनिज्म होगा। इतना समझ में आया आपको? आगे क्या होगा, ये जो एसिड क्लोराइड बना है हमारे पास सी ओ सी एल, इस पर हम रिएक्शन कराएंगे किसकी, C H two N two, C H two minus N two plus, इसकी रिएक्शन कराएंगे। तो होगा क्या, तो होगा क्या, यहाँ पर क्या है सी एच टू माइनस है, ये अटैक करेगा किस पर, सी ओ सी एल पर, और यहाँ पर क्या चेंज कर देगा इसको, सी डबल बॉन्ड ओ, ये चेंज हो जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर ऐसे लिख दूँ C H N two plus, इस तरीके से ये ग्रुप चेंज हो जाएगा और बाकी का नीचे जैसा था वैसा ही रहेगा। सी एच मैं ओ ए सी करके लिख दूँ, whole thrice C H two O A C, ठीक है, इस तरीके से लिख दिया मैंने, ऐसे लिख दिया, ये बना हमारे पास। समझ में आया ना कैसे, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज है, ये है हमारे पास R C double bond O C L, वहाँ लेकर जाऊंगी इससे बेटर यहाँ दिखा दूँ। ये है हमारे पास नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज यहाँ अटैक करेगा तो क्या होगा, ये ऊपर जाएगा, ये बॉन्ड जो है ऊपर शिफ्ट होगा ऑक्सीजन पर, फिर वापस लौट कर आएगा नीचे और यहाँ से सी एल बाहर निकल जाएगा और ये जुड़ जाएगा, तो क्या बन जाएगा R C double bond O, और यहाँ पर क्या बन जाएगा सी एच एन टू, क्या बन जाएगा सी एच एन टू बन जाएगा, ठीक है, ये बन जाएगा C H two N two. तो आगे क्या होगा, ये बन जाएगा C H two N two plus, तो आगे क्या होगा, ये बन गया हमारे पास, ऐसे ही रिएक्शन हुई है ये, समझ में आई आप लोगों को कैसे हुआ है ये रिएक्शन, कैसे बना है ये। अब आगे देखते हैं क्या होता है हमारे पास। ये बन गया, इसके बाद क्या होगा, यहाँ से यहाँ पे एन टू गैस है, क्या है यहाँ पर N two, nitrogen, N two gas है, तो ये एन टू गैस बाहर निकलेगी, एन टू गैस क्या निकलेगी यहाँ से बाहर, नाइट्रोजन गैस बाहर निकलेगी। जैसे ही नाइट्रोजन गैस बाहर निकलेगी तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, यहाँ पर बन जाएगा, अरे ये एच टू है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा कार्बोकैटायन। क्या बना है यहाँ पर, यहाँ पर फॉर्मेशन हुई है कार्बोकैटायन की।
कार्बोकैटायन की फॉर्मेशन हुई है। आगे हम इसे गर्म करेंगे किसके साथ? तनु NaOH के साथ। तनु NaOH sodium hydroxide, इसे क्या करेंगे? वार्म करेंगे, गर्म करेंगे। तो क्या होगा? यहाँ पर क्या है? OH माइनस है, ये यहाँ पर अटैक कर जाएगा और क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा CH2OH और यहाँ पर C double bond O, ये है CHOAC का होल थ्राइस और यहाँ पर C double bond O, sorry CH2OAC, ये बन गया। ठीक है, अब हमारा यहाँ पर कार्बोनिल ग्रुप आ चुका है। अब हमारा यहाँ पर कौन सा ग्रुप आ चुका है? कार्बोनिल ग्रुप आ चुका है। एक कार्बन बढ़ चुका है, तीन और एक चार, पाँच और एक छः, कितने कार्बन हो गए टोटल? छः कार्बन हो गए हैं। एक कार्बोनिल ग्रुप बढ़ चुका है, यहाँ पर C double bond O group बढ़ चुका है। तो अब हमको क्या करना है? बाकी इसको किस में चेंज करना है? फ्रक्टोज में। फ्रक्टोज में क्या होते हैं? हाइड्रोक्सिल ग्रुप, जबकि यहाँ पर कौन से हैं? एसीटेट ग्रुप। तो हमें क्या करना पड़ेगा? एसीटेट को किस में चेंज करना पड़ेगा? हाइड्रोक्सिल में। तो क्या कराना पड़ेगा? इसका जल अपघटन कराना पड़ेगा। तो जैसे ही हम इसका जल अपघटन कराएंगे, या क्षार तो हमने लिया ही था तनु NaOH, तो इसका जल अपघटन जो कराएंगे वो क्षारीय जल अपघटन होगा। क्या होगा इसका आगे क्या होगा इसमें? क्षारीय जल अपघटन, इसका हाइड्रोलिसिस हो जाएगा बेस की प्रेजेंस में, NaOH की प्रेजेंस में। तो क्या होगा? तो एस्टर का जल अपघटन होगा तो कौन बनेंगे? अल्कोहल बनेंगे। तो ये फाइनली चेंज हो जाएगा CH2OH, C double bond O, CHOH का होल थ्राइस और यहाँ पर आ जाएगा CH2OH। जो एसीटेट ग्रुप थे वो वापस से किस में चेंज हो गए? अल्कोहलिक ग्रुप, और यही क्या है हमारा फ्रक्टोज। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे? अरेबिनोज से, यहाँ पर हमने डी अरेबिनोज से डी फ्रक्टोज का फॉर्मेशन किया है, फ्रक्टोज का फॉर्मेशन किया है डी अरेबिनोज से। तो जल्दी से नोट कीजिए इसे, आगे चलते हैं फिर। आगे चलते हैं। ये लास्ट स्टेप तो समझ में आया होगा ना, इसको भी खोलकर दिखाने की ज़रूरत है। चलिए दिखा देते हैं आपको। तो ये है हमारे पास R C double O sorry R O C double bond O C H three, ये है एस्टर। क्या है हमारे पास? एस्टर। हमें क्या करना है? इसका NaOH के साथ जल अपघटन करना है, क्षारीय जल अपघटन करना है। तो क्या होगा? यहाँ से OH माइनस है, यहाँ पर क्या होगा? OH माइनस यहाँ अटैक करेगा कार्बोनिल ग्रुप पर, OH माइनस अटैक करेगा कार्बोनिल ग्रुप पर, ये ऊपर जाएगा नीचे आएगा और यहाँ पर ये ऐसे टूट जाएगा, ऊपर गया नीचे आया और यहाँ पर से ये ऐसे टूट गया। तो यहाँ से क्या बनेगा? यहाँ से बनेगा R O minus plus C S three C double bond O O H, क्या बना? C S three C O O H. ये क्या करेगा? आर ओ माइनस यहाँ से एच प्लस ले लेगा, तो क्या बना लेगा ये? ये बना लेगा R O H plus C S three C double one O O minus. तो यहाँ से हमारे पास क्या बन जाएगा? जो एस्टर था अब वो किसमें चेंज हो गया? अल्कोहल में। तो वही रिएक्शन यहाँ पर हुई है। ये जो एस्टेरिक ग्रुप थे या एसीटेट ग्रुप थे वो किसमें चेंज हो गए? अल्कोहल में। यहाँ पर क्या हो गया? उनका जल अपघटन हो गया। तो इस तरह से ये रिएक्शन होती है। आगे चलते हैं, अगला Interconversion देखते हैं। जो अगला Interconversion है, जो हमारा नेक्स्ट Interconversion है वो कौन सा है? वो है, इसका नाम है एपिमरीकरण। एपिमरीकरण जिसे बोलते हैं हम Epeimerization. ये जो रिएक्शन है इसका नाम क्या है? ये जो Interconversion है ये इसको बोलते हैं हम Epeimerization, एपिमरीकरण। एपिमरीकरण, Epeimerization क्या है? उससे पहले ये आपको समझ में आए कि एपिमरीकरण रिएक्शन है क्या, उससे पहले आपको एक चीज़ समझनी होगी जिसे हम बोलते हैं एपिमर। पहले आपको ये समझना होगा कि एपिमर क्या होते हैं, तब आपको ये समझ में आएगा कि ये एपिमरीकरण Interconversion आखिर है क्या। तो सबसे पहले हम एपिमर देखते हैं कि एपिमर क्या होते हैं। दो चीज़ होती हैं, एक होता है एपिमर और एक होता है एनोमर। ये जो कार्बोहाइड्रेट केमिस्ट्री है यहाँ पर दो वर्ड आपको यूज़ करने को मिलेंगे, एक एनोमर होता है और एक एपिमर, और दोनों सेम नहीं है, दोनों अलग होते हैं, ठीक है। एक कहलाता है एपिमर और दूसरा कहलाता है एनोमर। एपिमर क्या होते हैं अब, एनोमर क्या होते हैं? एनोमर आप पढ़ चुके हो, एनोमर आप पढ़ चुके हो, कहाँ पर पढ़े वही याद नहीं है आपको। याद होगा ग्लूकोज की हमने दो फॉर्म लिखी थी ना, एक अल्फा फॉर्म और एक बीटा फॉर्म लिखी थी ना, एक अल्फा फॉर्म और एक बीटा फॉर्म। तो वही जो उसकी अल्फा और बीटा फॉर्म है वो आपस में क्या कहलाती हैं? एनोमर कहलाती हैं। उनको हम आपस में क्या कहते हैं? एनोमर। तो एनोमर क्या होते हैं? एनोमर क्या थे वहां पर? स्टीरियो केमिस्ट्री का डिफरेंस था। एनोमर किस आधार पर कहा था उनको? अल्फा और बीटा किस आधार पर कहा था? स्टीरियो केमिस्ट्री के डिफरेंस के आधार पर। फॉर एग्जाम्पल यही तो था, एक ये था, ठीक है, और एक क्या बना था, एक में OH ग्रुप कहाँ था? रिंग के बाहर था, ठीक है। एक में OH ग्रुप कहाँ था? रिंग के बाहर था।
ये बीटा और ये अल्फा। ये कौन सा एनोमर था? ये अल्फा एनोमर है, इसको बोलते हैं अल्फा एनोमर। और ये कौन सा था? Beta anomer. तो ये जो ग्लूकोज की दो फॉर्म बनी, अल्फा और बीटा, ये आपस में क्या कहलाती हैं? एनोमर कहलाती हैं। ये आपस में एनोमर कहलाती हैं। तो आप इनको देखकर बता सकते हो, इनको अल्फा और बीटा, अगर आपको ये समझ में आ जाए अल्फा और बीटा किस आधार पर कहा था। ये जो कार्बन होता है, ये जो कार्बन है, इसी कार्बन को हमने एक नाम दिया था, शायद आपको याद हो, इसको बोला जाता है एनोमेरिक कार्बन। याद होगा मैंने इस कार्बन को क्या नाम दिया था? एनोमेरिक कार्बन, क्योंकि इसी कार्बन से हम अल्फा और बीटा डिसाइड कर रहे हैं। ये जो पहले किसमें ग्रुप था, पहले ये जो जब ओपन चेन थी ग्लूकोज की तो ये ये वाला ग्रुप था, है ना, एल्डिहाइडिक ग्रुप। पहले ये जो कार्बन था ये क्या था? एल्डिहाइडिक ग्रुप था, एल्डिहाइडिक ग्रुप था। तो अब जैसे ही ये जो हेमी एसिटल बना तो इसको एनोमेरिक कार्बन भी बोलते हैं और इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं हेमी एसिटल कार्बन। कौन सा कार्बन है ये? हेमी एसिटल कार्बन है। तो ये कौन सा कार्बन है? Hemi acetal. ये जो रिएक्शन हुई थी जिसमें ये साइक्लिक फॉर्म बनी थी, ये रिएक्शन को हमने क्या कहा था? Hemi acetal formation. ये जो स्ट्रक्चर थी इसको हेमी एसिटल स्ट्रक्चर कहा गया था, है ना। तो ये जो कार्बन है जहाँ पर एसिटे, एसिड, क्या कहते हैं, एल्डिहाइडिक ग्रुप था, जहाँ पर एल्डिहाइडिक ग्रुप था, अब वहाँ पर क्या हो गया है? हाइड्रोक्सिल ग्रुप में चेंज हो गया है। ये किस में चेंज हो गया है? हाइड्रोक्सिल ग्रुप में। तो एनोमर्स क्या होते हैं? एनोमर्स वो, वो अप्रतिबिंब रूपी होते हैं, पढ़े होंगे आप लोगों ने। एक होते हैं प्रतिबिंब रूपी इनेंशियोमर्स और एक होते हैं डायास्टीरियो आइसोमर्स। अप्रतिबिंब रूपी मतलब एक तो होते हैं जो एक दूसरे की मिरर इमेज होते हैं और दूसरे होते हैं जो मिरर इमेज होते ही नहीं हैं। तो अगर हम इन दोनों की कंपैरिजन करें तो ये एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है, ये दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है। तो ये क्या कहलाएंगे, इनका आपस में क्या रिलेशन होगा? जो एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं होते उन्हीं को हम कहते हैं डाया स्टीरियो आइसोमर्स। उनको हम क्या कहते हैं? डाया स्टीरियो आइसोमर्स, यानी कि अप्रतिबिंब रूपी। तो ये दोनों आपस में क्या है? अप्रतिबिंब रूपी। तो जितने भी एनोमर होते हैं वो आपस में क्या होते हैं? अप्रतिबिंब रूपी। तो ऐसे डाया स्टीरियो आइसोमर्स जिनमें क्या होता है? डिफरेंस होता है, ऐसे स्टीरियो डाया स्टीरियो आइसोमर्स जिनमें डिफरेंस होता है, कहाँ पर? जहाँ पर स्टीरियो केमिस्ट्री का डिफरेंस होता है, कहाँ पर? हेमी एसिटल या हेमी कीटल कार्बन पर, उन्हें हम क्या कहते हैं? एनोमर कहते हैं। ये जो कार्बन है ये कौन सा है? Hemi acetal. और यही अगर हम फ्रक्टोज में लेते तो फ्रक्टोज में कौन सा ग्रुप होता है? कीटोनिक ग्रुप। तो वहां पर ये क्या कहलाता है? हेमी कीटल। यहाँ पर एल्डिहाइडिक ग्रुप है इसीलिए हेमी एसिटल कार्बन बोला इसे। अगर फ्रक्टोज लेते तो फ्रक्टोज में C double bond O carbonyl group होता है, उसे कीटोनिक ग्रुप होता है, उसे हम क्या बोलते हैं? हेमी कीटल।
तो ऐसे डायस्टीरियो आइसोमर्स जहां पर हेमी कीटल या हेमी एसिटल कार्बन पर स्टीरियो केमिस्ट्री डिफरेंस होती है, यानी डिफरेंट होती है। बाकी सब तो आप देखोगे ये वाला पार्ट तो सेम है, इसके नीचे वाला पार्ट यहाँ से अगर मैं काट दूं तो ये वाला पार्ट और इसका ये वाला पार्ट दोनों क्या है, सेम है। यहाँ तो सेम है, बस डिफरेंस कहाँ है, इस कार्बन पर। डिफरेंस कहाँ है, केवल इस कार्बन पर। इसमें OH ग्रुप अंदर की साइड है, राइट साइड, और इसमें OH ग्रुप बाहर की साइड है, लेफ्ट साइड। तो यहाँ पर कौन से कार्बन पर स्टीरियोकेमिस्ट्री का डिफरेंस है, हेमी एसिटल कार्बन। तो जहाँ पर हेमी एसिटल या हेमी कीटल कार्बन पर स्टीरियोकेमिस्ट्री अलग होती है, उन्हीं को हम आपस में क्या कहते हैं, एनोमर कहते हैं। तो ये दोनों आपस में अल्फा और बीटा फॉर्म जो है ये आपस में क्या कहलाती हैं, एनोमर कहलाती हैं। इन्हीं को क्या बोलते हैं हम, एनोमर्स। तो हम यहाँ डेफिनेशन लिख सकते हैं एनोमर की। अगर आपको एनोमर समझ में आ गया तो एपीमर भी आ जाएगा। पहले एनोमर देख लेते हैं। एनोमर तो क्या होते हैं, तो वे अप्रतिबिंब रूपी, जिन्हें इंग्लिश में क्या बोलते हैं, डाया स्टीरियो आइसोमर्स। तो वे डाया स्टीरियो आइसोमर्स जिनमें क्या होता है, जिनमें हेमी एसिटल, हेमी एसिटल या हेमी कीटल कार्बन पर, हेमी एसिटल या हेमी कीटल कार्बन पर त्रिविम विन्यास, त्रिविम विन्यास स्टीरियोकेमिस्ट्री भिन्न, विभिन्न भिन्न होती है, त्रिविम विन्यास भिन्न होता है। उन्हें क्या कहते हैं हम, उन्हें आपस में या उन्हें एनोमर कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें एनोमर कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल आपके सामने है, ये अल्फा एनोमर है ग्लूकोज का और ये क्या है, बीटा एनोमर, क्योंकि यहाँ पर हेमी एसिटल कार्बन पर स्टीरियोकेमिस्ट्री क्या है, डिफरेंट है, इसके आधार पर इसे अल्फा और इसको बीटा कहा गया। और इन दोनों का आपस में रिलेशन क्या है, ये दोनों आपस में क्या है, एनोमर है, इसीलिए ये अल्फा एनोमर और ये बीटा एनोमर। तो एनोमर वो होते हैं जहाँ पर हेमी एसिटल और हेमी कीटल कार्बन पर स्टीरियोकेमिस्ट्री अलग अलग होती है। ऐसे ही हमने फ्रक्टोज की भी बनाई थी जिसमें पांच मेंबर, या तो सिक्स मेंबर रिंग बन रही है, फ्रक्टोज में जब बनाई थी पांच मेंबर रिंग बन रही थी, आपको याद हो साइक्लिक, उसमें भी दो फॉर्म थी, अल्फा और बीटा। तो वहां पर कौन से कार्बन पर स्टीरियोकेमिस्ट्री डिफरेंट थी, हेमिकीटल कार्बन पर। कौन सा कार्बन था, हेमिकीटल। तो वो भी आपस में क्या है, अल्फा और बीटा एनोमर है, क्योंकि वहां पर हेमी एसिटल या हेमिकीटल कार्बन पर स्टीरियोकेमिस्ट्री का डिफरेंस हो, उन्हीं को हम क्या कहते हैं, एनोमर। तो ये होते हैं एनोमर। नोट कीजिए एनोमर क्या होते हैं। अगर एनोमर समझ में आ गया तो अब आपको एपीमर भी समझ में आ जाएंगे।
ये तो है एनोमर, ये तो कहलाते हैं एनोमर्स, ठीक है। अब एपीमर क्या होते हैं, एपीमर देख लेते हैं। अब एपीमर्स देख लेते हैं, एपीमर क्या होते हैं। तो एपीमर भी क्या होते हैं, इनको भी लिख सकते हैं वे डाया स्टीरियो आइसोमर्स, डायस्टीरियो आइसोमर्स यानी कि अप्रतिबिंब रूपी, वे डायस्टीरियो आइसोमर्स। पहले एग्जांपल से समझ लेते हैं, उसके बाद डेफिनेशन लिखते हैं, ठीक है। जैसे मेरे पास है ग्लूकोज, ये है मेरे पास ग्लूकोज। अब तो आप लोगों को भी ग्लूकोज की स्ट्रक्चर रट गई होगी, है ना। ये क्या है, ये है हमारे पास डी ग्लूकोज। एक और मैंने मोनोसैकेराइड ले लिया, एक दूसरा मोनोसैकेराइड ले लिया मैंने जिसका नाम है डी मेनोज। ये है डी मनोज, डी मेनोज। ये दोनों क्या है, मोनोसैकेराइड्स हैं। ये डी ग्लूकोज है और ये डी मेनोज है। तो क्या तुम मुझे बता सकते हो इनमें डिफरेंस कहाँ पर है, इनमें डिफरेंस कहाँ पर है? अगर मैं यहाँ पर देखूं तो इतना ग्रुप तो दोनों में क्या है, दोनों में सेम है। इतना ग्रुप दोनों में क्या है, सेम है। यहाँ पर भी लेफ्ट साइड में दो ओ एच है, यहाँ पर भी दो ओ एच है, यहाँ पर एच है, यहाँ पर एच है। तो इतना पार्ट तो यहाँ पर दोनों में क्या है, सेम है, डी ग्लूकोज में और डी मेनोज में। यहाँ पर डिफरेंस कहाँ है, इस वाले कार्बन पर। अगर मैं इसे कार्बन नंबर वन कह दूं तो ये कौन सा होगा, कार्बन नंबर टू। यहाँ पर डिफरेंस कहाँ है, कार्बन नंबर टू पर। ये कार्बन नंबर टू है। तो ग्लूकोज, डी ग्लूकोज और डी मेनोज में स्टीरियोकेमिस्ट्री डिफरेंट है, लेकिन कहाँ पर, केवल कार्बन नंबर टू पर। इसमें कार्बन नंबर टू पर ओ एच ग्रुप जो है वो राइट साइड में है, जबकि इसमें कहाँ है, लेफ्ट साइड में। तो इन दोनों में भी स्टीरियोकेमिस्ट्री का डिफरेंस है, लेकिन कहाँ पर, कार्बन नंबर टू पर, ठीक है, कार्बन नंबर टू पर। ये एल्डिहाइडिक ग्रुप है, ये तो ऐसे का ऐसा ही है, यहाँ पर कोई चेंज नहीं है, क्योंकि ये भी दोनों में क्या है, सेम है, ये भी सेम है और इतना पार्ट सेम है, इतना पार्ट दोनों में सेम है, एल्डिहाइडिक ग्रुप सेम है। डिफरेंट कहाँ है, केवल डिफरेंस है केवल कार्बन नंबर दो पर स्टीरियोकेमिस्ट्री का। तो ये दोनों आपस में क्या कहलाते हैं, इनके बीच में जो रिलेशन होगा, जो ये रिलेशन शेयर करते हैं, वही कहला, उसको बोलते हैं हम एपीमर।
यानी ये दोनों आपस में क्या कहलाएँगे? ये दोनों आपस में एपीमर कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? आपस में एपीमर। और वो भी कौन से एपीमर? सी टू एपीमर। ये दोनों आपस में क्या कहलाते हैं? एपीमर। कौन से epimer? C two epimer. C two epimer क्यों? क्योंकि इनमें कार्बन नंबर दो पर स्टीरियो केमिस्ट्री जो है वो डिफरेंस है, ठीक है। तो इसी वजह से इनको क्या कहा जाता है? आपस में एपीमर कहा जाता है। कौन से कार्बन पर डिफरेंस है? सेकंड कार्बन पर, इसीलिए क्या कहलाते हैं आपस में? सी टू एपीमर। तो हम यहाँ डेफिनेशन लिख सकते हैं, वे डाया स्टीरियो आइसोमर्स, इनको भी मैंने डाया स्टीरियो आइसोमर्स कहा है, अप्रतिबिंब रूपी कहा है। क्यों? क्योंकि अगर मैं देखूं तो ये दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है, ये दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है। मैं बार बार बोल रही हूँ मिरर इमेज, I hope कि आप लोग जानते होंगे मिरर इमेज क्या होती है। फर्स्ट ईयर में पढ़ी होगी आप लोगों ने थोड़ी बहुत स्टीरियो केमिस्ट्री, तो मैं जो कह रही हूँ उसको समझ पा रहे होंगे, है ना। ये word diastereoisomers, enantiomers, mirror image, ये सब आपने फर्स्ट ईयर में सुने होंगे जब स्टीरियो केमिस्ट्री को पढ़ा होगा। अगर तुम्हें ये उम्मीद करते हो कि थोड़ी सी याद भी हो, क्योंकि अब बार बार तुमको फर्स्ट ईयर की चीज़ें रिवीजन तो नहीं कराएंगे, आपको पढ़ाया पहले इसीलिए जाता है ताकि आप किसी चीज़ को अपने दिमाग में फिट करके रखें, ठीक है। तो यहाँ पर देखें हम क्या है, यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ये दोनों आपस में एपीमर हैं क्योंकि इनमें सी टू कार्बन पर स्टीरियो केमिस्ट्री डिफरेंस है, है ना। तो हम यहाँ डेफिनेशन लिख सकते हैं, वे डाया स्टीरियो आइसोमर्स जिनमें कार्बन नंबर दो पर, जिनमें कार्बन नंबर दो पर क्या होता है, क्या होता है, डिफरेंस होता है किसका, स्टीरियो केमिस्ट्री का। जिनमें कार्बन नंबर दो पर स्टीरियो केमिस्ट्री का डिफरेंस होता है, जिनमें कार्बन नंबर दो पर भिन्न विन्यास होता है, वे क्या कहलाते हैं, वे एपीमर। ये क्या कहलाते हैं, एपीमर कहलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि डी ग्लूकोज और डी मैनोज, इनमें कार्बन नंबर दो पर स्टीरियो केमिस्ट्री अलग अलग है, इसीलिए ये दोनों आपस में क्या कहलाते हैं, एपीमर। वो भी कौन से, सी टू एपीमर। तो एपीमर और एनोमर सुनने में एक जैसे लगते हैं लेकिन एक है नहीं। एपीमर वो होते हैं जहां पर स्टीरियो केमिस्ट्री डिफरेंट है, लेकिन कहां पर, कार्बन नंबर टू पर। तो एपीमर वो होते हैं, वो डाया स्टीरियो आइसोमर्स हैं जिनमें कार्बन नंबर दो पर स्टीरियो केमिस्ट्री अलग होती है। जबकि एनोमर में क्या था, एनोमर में स्टीरियो केमिस्ट्री अलग थी, लेकिन कौन से, हेमी एसिटल या हेमीकीटल कार्बन पर, तो वो क्या कहलाते थे, एनोमर। तो एनोमर वो होते हैं जहां पर हेमी एसिटल या हेमीकीटल कार्बन पर स्टीरियो केमिस्ट्री अलग-अलग होती है, वो है एनोमर। और जहां पर कार्बन नंबर दो पर स्टीरियो केमिस्ट्री अलग होती है वो है एपीमर, जैसे ग्लूकोज और मैनोज। तो अब जो हम Interconversion देखने वाले हैं वो यही इसी इसी इंटर कन्वर्जन को देखने वाले हैं। ये दोनों आपस में डी ग्लूकोज और डी मैनोज को देखा जाए तो आपस में क्या है, एपिमर हैं। तो अगर इनका एक दूसरे में इंटर कन्वर्जन कराऊं, यानी कि अगर मैं डी ग्लूकोज से क्या बनाऊं, डी मैनोज बनाऊं, तो यानी एक एपिमर का दूसरे एपिमर में कन्वर्जन हो रहा है। तो एक एपिमर जब दूसरे एपिमर में बदलता है, इसी को हम क्या कहते हैं, एपिमरीकरण, Epeimerization. क्योंकि ग्लूकोज और मैनोज क्या है, एक दूसरे के एपिमर, सी टू एपिमर। तो जब हम ग्लूकोज को मैनोज में या मैनोज को ग्लूकोज में कन्वर्ट करते हैं, परिवर्तन करते हैं, तो इसी को बोला जाता है एपिमरीकरण, एक एपिमर का दूसरे एपिमर में परिवर्तन। तो यही इंटर कन्वर्जन हमको देखना है, कैसे करेंगे देखते हैं। तो एपिमरीकरण जो होता है ये दो तरीके से होता है, दो तरह का इंटर कन्वर्जन हम यूज करते हैं। तो पहले हम लिखते हैं एपिमरीकरण क्या होता है। तो एक एपिमर का दूसरे एपिमर में परिवर्तन, एक एपिमर का दूसरे एपिमर में परिवर्तन क्या कहलाता है, एपिमरीकरण कहलाता है, एपिमरीकरण कहलाता है। Epeimerization में क्या होगा, एक एपिमर का दूसरे एपिमर में परिवर्तन। जैसे कि जो हम करेंगे, क्या करेंगे हम यहाँ पर, हम करेंगे डी ग्लूकोज, डी ग्लूकोज से या डी ग्लूकोज का डी मैनोज में परिवर्तन। अब जो हम इंटर कन्वर्जन देखने वाले हैं वो क्या है, डी ग्लूकोज का डी मैनोज में परिवर्तन। दोनों ही एक दूसरे के एपिमर हैं, सी टू एपिमर। तो एक एपिमर का दूसरे एपिमर में परिवर्तन करना है। इसकी दो विधियां हैं, एक जो मैं अभी कराने वाली हूँ और एक, एक और है कहलाती है जो हम बेस की प्रेजेंस में, किसी बेस की प्रेजेंस में जब हम किसी मोनोसेकेराइड को गर्म करते हैं या हीट करते हैं, हीट तो नहीं लेकिन वार्म कह लो, गर्म करते हैं, किसी माइल्ड बेस की प्रेजेंस में, तनु बेस की प्रेजेंस में जब हम किसी मोनोसेकेराइड को गर्म करते हैं तो वो दूसरे में चेंज हो जाता है, दूसरे में मतलब अपने दूसरे एपिमर में चेंज हो जाता है। इसी को हम क्या कहते हैं, एपिमरीकरण। तो हम देखते हैं कैसे किया जाता है। ये दो तरीके से देखेंगे हम, दो विधियों से देखेंगे। पहली विधि में देखेंगे, मान लो हमारे पास क्या है, डी ग्लूकोज को डी मैनोज में परिवर्तन करना है, तो हम डी ग्लूकोज लेकर चलते हैं। बना लिया भाई हमने डी ग्लूकोज, ऐसे लिखूं, ये क्या है हमारे पास? ये हमारे पास डी ग्लूकोज। क्या है ये? डी ग्लूकोज है, ठीक है। अब मैं सबसे पहले इसका क्या कराऊंगी, वही जो हमेशा कराते हैं, ऑक्सीकरण ब्रोमीन वाटर से, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ऑक्सीकरण कराएंगे। अब तक तो हम हज़ार बार करा चुके हैं। क्या होगा, ये जो एल्डिहाइडिक ग्रुप है किस में चेंज हो जाएगा? ये चेंज हो जाएगा एसिड ग्रुप में। किस में चेंज हो जाएगा? एसिड ग्रुप में। मैं ऐसे लिखूं, बाकी को मैं ऐसे बंद कर करके लिख सकती हूँ, क्योंकि ऐसे लिख सकती हूँ सी एच ओ एच का whole thrice C H two O H, इस तरीके से लिख सकती हूँ। क्या क्यों लिख दिया मैंने ऐसे? मैंने इसलिए लिख दिया क्योंकि हमें केवल इस कार्बन नंबर टू पर स्टीरियोकेमिस्ट्री का डिफरेंस है ना, केवल कार्बन नंबर दो पर डिफरेंस है स्टीरियोकेमिस्ट्री का, तो वो हम कैसे करेंगे देखते हैं। ये बना। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर क्या होगा, मैं इसकी टॉटोमराइज फॉर्म करके लिख सकती हूँ। यहाँ पर मैं टॉटोमर बना सकती हूँ, कीटो इनॉल टॉटोमरिज्म देखिए ना, तो क्या होगा यहाँ पर ये जो हाइड्रोजन का बॉन्ड है, ठीक है, ये वाला बॉन्ड शिफ्ट होगा यहाँ कार्बन कार्बन के बीच में, और ये जो बॉन्ड शिफ्ट होगा यहाँ, तो ओ पर माइनस चार्ज आएगा, यहाँ से H plus निकलेगा, तो ये क्या बना लेगा, ये बना लेगा ओ एच, और इधर भी ओ एच, और यहाँ कार्बन कार्बन के बीच क्या आ गया, डबल बॉन्ड, और यहाँ पर क्या है ओ एच। बाकी को मैं ऐसे लिख दूँ सी एच ओ एच का whole thrice C H two O H, ठीक है। ये दोनों एक दूसरे की क्या है, इक्विवेलेंट हैं, टॉटोमराइज स्ट्रक्चर है, कीटोएनोल टॉटोमेरिज्म जिसे आप कहते हैं वो कह सकते हैं आप इसे। इसी तरह से हो रहा है ना कीटोएनोल टॉटोमेरिज्म की तरह, तो कीटो फॉर्म किस में चेंज हो रही है, इनॉल फॉर्म में, ठीक है। तो क्या होगा, ये कौन सा एसिड था, ये ग्लूकोनिक एसिड था, ये ग्लूकोज है, तो ग्लूकोज से क्या बना था, ग्लूकोनिक एसिड। हमें क्या बनाना है, मैनोज। तो ग्लूकोनिक एसिड को किस में चेंज करना पड़ेगा, मैनोनिक एसिड में। याद हो आपको पिछला अगर लेक्चर याद हो तो वहाँ पर हमने किस में चेंज किया था, मैनोनिक एसिड को ग्लूकोनिक में चेंज किया था, मैनोनिक एसिड को ग्लूकोनिक में चेंज किया था, है ना। अब हमें उल्टा करना है, ग्लूकोनिक को किस में चेंज करना है, मैनोनिक। तो ये इसकी टोटो, आ, ये इसकी फॉर्म है, दूसरी फॉर्म, इस तरह से भी इसे हम लिख सकते हैं। क्या किया था हमने वहाँ पर, जब हम इसे हीट करेंगे किसके साथ, पिरिडीन के साथ, जैसे ही हम इसको क्या करेंगे, हीट करेंगे पिरिडीन के साथ, तो ये वापस से यहाँ पर क्या होगा, वापस होगा, ये जो ओ एच ग्रुप है ये यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ आएगा और ये हाइड्रोजन शिफ्ट होगा। तो जब ये शिफ्टिंग होती है तो ये ओ एच ग्रुप जो है वो इस साइड घूम जाता है और ये क्या बन जाएगा, C double bond O H, बाकी का सी एच ओ एच का whole thrice C H two O H. ये ग्लूकोनिक एसिड है, ये क्या है, ग्लूकोनिक एसिड, जिसमें ओ एच ग्रुप कहाँ है, राइट साइड पर है। ग्लूकोनिक एसिड में ओ एच ग्रुप कहाँ है, राइट साइड पर। अब यहाँ पर क्या हुआ, हाइड्रोक्सिल ग्रुप लेफ्ट साइड पर चला गया, यानी ग्लूकोनिक चेंज हो गया किसमें, ये कौन सा एसिड है, ये है मैनोनिक।
Mannonic acid, mannonic acid, mannonic acid, ठीक है, ये बना। अब हमें इससे क्या करना है, मैनोज बनाना है। क्या करना है, मैनोज बनाना है। कैसे बनाएंगे भाई, जैसे आपने पिछले Interconversion अगर आपको याद हो, बिल्कुल सेम वैसा ही Interconversion है। सबसे पहले मैनोनिक को किस में चेंज किया था, ग्लूकोनिक में। फिर ग्लू-, ग्लूकोनिक को क्या किया था, हीट किया था, जिसमें से वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल जाता है और क्या बनता था, लैक्टोन बनता था। वही यहाँ भी होगा। अब मैं जैसे इसको क्या करूँगी, हीट करूँगी, तो यहाँ से पानी बाहर निकल जाएगा। जैसे ही मैं हीट करूँगी तो यहाँ से क्या निकल जाएगा, पानी बाहर निकल जाएगा और क्या बनेगा, लैक्टोन बनेगा। क्या बनेगा, लैक्टोन। कैसे बनेगा भाई, देख लेते हैं, खोल के लिख दूं, C H two O H O H H. तो यहाँ पर जो ऑक्सीजन होगा वो यहाँ आकर जुड़ जाएगा, बाकी का ग्रुप ऐसे का ऐसे ही रहेगा। यहाँ ओ एच है, यहाँ एच है और बाकी ये है एच और ये क्या है, ओ एच। ये एच था और यहाँ पर ओ एच। ये है, इसको खोल के लिख दूँ या मैं इसे पूरा ही इसे यहाँ पर खोल के लिख दूँ ताकि आपको अच्छे समझ में आए। बाकी का ग्रुप तो एज it is था, यहाँ से यहाँ तक तो कोई चेंज नहीं हुआ, यानी यहाँ से यहाँ तक तो कोई चेंज नहीं हुआ, तो इसको मैं ऐसे ही लिखूंगी, ओ एच इस साइड, एच इस side, O H, O H, H, H और यहाँ पर है C H two O H, ठीक है। ये जो इतना पार्ट है यहाँ से यहाँ तक का, इसमें कोई चेंज नहीं हुआ है, यहाँ पर कोई चेंज नहीं हुआ है, तो ये वाले पार्ट को मैंने एज it is लिख दिया है खोलकर, तो ये वही पार्ट है, बस चेंज कहाँ हुआ है, सेकंड नंबर कार्बन पर। अभी यहाँ पर चेंज कहाँ हुआ है, जो मैनोनिक एसिड बनाया है यहाँ पर चेंज कहाँ हुआ है, सेकंड कार्बन पर। ओ एच ग्रुप जो राइट साइड में था अब कहाँ आ गया है, लेफ्ट साइड में आ गया है, तो हमने यहाँ पर लेफ्ट साइड में लिख दिया। ये क्या बन गया, लैक्टोन बन गया। क्या बन गया, ये लैक्टोन बन गया, ठीक है, लैक्टोन बन गया। फिर इस लैक्टोन का हम क्या कराते हैं, इस लैक्टोन का हम कराते हैं अपचयन। अब क्या कराएंगे इस लैक्टोन का अपचयन। आपको याद हो पिछले Interconversion में हमने कैसे कराया था, अभी पिछले जो Interconversion कराए हैं उनमें भी हमने लैक्टोन बनाया था, अपचयन करवाया था किससे, सो इसको N A H G, sodium amalgam, N A H G के साथ रिड्यूस कराया था, एन ए एच जी के साथ इसका अपचयन कराया था सोडियम अमलगम। अम्लीय माध्यम में भी अपचयन करा सकते हैं। तो क्या होगा, ये जो बॉन्ड है, ये जो बॉन्ड है ये क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। ये जो बॉन्ड है ये ब्रेक हो जाएगा, यहाँ हाइड्रोजन जुड़ जाएगी और यहाँ भी क्या जुड़ जाएगा, हाइड्रोजन जुड़ जाएगा और इसका अपचयन हो जाएगा। तो क्या बनेगा यहाँ पर, अपचयन हो गया, सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ से लिखूँ C double bond O, H आ गया यहाँ पर, बाकी एच, ये ओ एच तो पहले ही चेंज हो गया और बाकी ये तो पहले से था ही, बाकी का तो इसी तरह से मौजूद था ही, तो C H two O H, ठीक है। अब ये जो बना है हमारे पास फाइनली प्रोडक्ट बनकर आया है, ये क्या बनकर आया है, ये जो फाइनल प्रोडक्ट बनकर आया है ये क्या है, यही तो है हमारा डी मनोज, यही तो है हमारा डी मनोज। तो हम लेकर क्या चले थे? डी ग्लूकोज। डी ग्लूकोज से क्या बन गया? डी मनोज बन गया। डी ग्लूकोज से क्या बना है? डी मनोज। यानी एक एपिमर दूसरे एपिमर में चेंज हो गया। इन दोनों में क्या डिफरेंस है? केवल ये कार्बन पर, कार्बन नंबर दो, ये जो कार्बन नंबर दो है यहाँ पर स्टीरियोकेमिस्ट्री अलग है, इसमें राइट साइड पर है OH ग्रुप, इसमें लेफ्ट साइड पर है। तो एक एपिमर दूसरे में चेंज हुआ, इसी को बोलते हैं हम एपिमेरीकरण। ठीक है, तो ये इस तरीके से किया जाता है। एक और तरीका है इसे करने का, वो आगे देखेंगे हम। ठीक है, एक और तरीका नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे।